बाजार के चाट पकौड़ी भल्ले पापड़ी से अगर आप बोर हो गए हैं तो घर पर कुछ यूनिक तरह से पैटीज की रेसिपी ट्राई कर सकते हैं। पैटीज एक प्रकार का स्नैक है, जिसे हर उम्र के लोग खाना पसंद करते हैं। भारतीय लोगों के फेवरेट स्ट्रीट फूड में से एक है पैटीज। शादी हो या फिर पार्टी, आपको पैटीज के स्टॉल हर जगह नजर आ जाएँगे। दरअसल बच्चों को खाना खिलाना एक चैलेंजिंग टास्क है, लेकिन इसे अगर रोचक ढंग से किया जाए तो मुश्किल थोड़ी आसान हो सकती है। तो चलिए आज हम आपके लिए लेकर आए हैं पैटीज की ये सात टेस्टी और हेल्दी रेसिपीज, जिसे आसानी से बना सकते हैं। नाश्ते में आसानी से बनाएँ ये सात पैटीज रेसिपी है। आलू पैटीज। अगर आपके घर पर पार्टी होने वाली है या आपके बच्चे का बर्थडे है तो आप ऐसे कौन से स्नैक्स बनाएँ कि मेहमानों का पेट भी भर जाए और उन्हें ये स्नैक्स खाकर मज़ा भी आ जाए। अगर आप भी ऐसी ही किसी रेसिपी की तलाश में हैं तो आपको आलू पैटीज जरूर ट्राई करना चाहिए। आलू पैटीज देखने में टिक्की की तरह लगती है, लेकिन इसे बनाने का तरीका थोड़ा अलग है, जिसमें क्रम्बल ब्रेड का इस्तेमाल किया जाता है। आलू पैटीज झटपट तैयार होने वाली रेसिपी है, जिसे बनाना भी बेहद आसान है। इसे आप नाश्ते में या शाम के स्नैक्स के लिए बना सकते हैं। रगड़ा पैटीज। मुंबई के लगभग हर कोने में आपको रगड़ा पैटीज के स्टॉल मिल जाएँगे। ये डिश मराठी और गुजरातियों की पहली पसंद है। इसे आप नाश्ते में या शाम के स्नैक्स के लिए बना सकते हैं। इसे बनाना जितना आसान है, खाने में उतना ही टेस्टी भी है रगड़ा पैटीज। रगड़ा पैटीज का नाम सुनते ही मुंह में पानी आ जाता है। कोरोना वायरस के बढ़ते संक्रमण को देखते हुए बाहर का खाना सेहत के लिए नुकसानदायक साबित हो सकता है। ऐसे में घर पर रगड़ा पैटीज बनाकर आप अपने परिवार को स्वस्थ भी रख सकते हैं और उन्हें वीकेंड पर कुछ टेस्टी बनाकर भी खिला सकते हैं। सूरन पनीर पैटीज। सूरन पनीर पैटीज बच्चों के साथ साथ सभी उम्र के लोगों के लिए एक पौष्टिक नाश्ता है। ये झटपट बनने वाला बेहद आसान और खस्ता व्यंजन है। इसमें आलू की जगह सूरन का इस्तेमाल किया जाता है। ये हेल्दी और टेस्टी नाश्ता है।
सूरन पनीर पैटीज को पुदीने की चटनी या टोमेटो केचप के साथ सर्व कर सकते। इंदौर खोपरा पैटीज। इंदौर भारत के स्ट्रीट फूड लवर्स के लिए बहुत रोचक शहर है। यहाँ का खोपरा पैटीज बड़ा मशहूर। ये खास तरह की पैटीज इंदौर की खास रेसिपी है। उबले हुए आलू कद्दूकस किया हुआ खोपरा, हरी मिर्च, हरी धनिया और मसाले मिलाकर इसे फटाफट तैयार किया जा सकता है। इमली की चटनी के साथ खोपरा पैटी स्वाद दुगना हो सकता है। बनाना पैटीज। अगर एक ही तरह की डिश खाकर बोर हो गए हैं और टेस्टी स्नैक्स खाने का मन है तो आप ये बनाना पैटी स्नैक्स ट्राई कर सकते हैं। कच्चे केले, उबले आलू और राजगिरे के आटे से बनाई गई ये पैटीज खाने में बेहद टेस्टी होती है। खास बात ये है कि बच्चों के साथ साथ ये बड़ों को भी पसंद आने वाली रेसिपी है, जिसे आप अपने व्रत में भी खा सकते हैं। Instant vegetable patties. Vegetable patties recipe झटपट और आसानी से तैयार होने वाली डिश है। मिक्स सब्जियों को भरकर ये कुरकुरा, परतदार और चटपटा स्नैक्स तैयार किया जा सकता है। इसमें आलू के साथ प्याज, हरी मिर्च, हरी धनिया, बीन्स, पत्ता गोभी और अपने पसंद की हरी सब्जियाँ मिलाकर क्रम्बल ब्रेड में स्टफिंग करें। बस 15 मिनट में यह नाश्ता बनकर तैयार हो सकता है। Quinoa and vegetable patties. Quinoa इन दिनों हेल्दी रहने के लिए सबसे ज़्यादा पसंद की जाने वाली चीज़ है। फाइबर से भरपूर किनोआ से बनी पैटीज रेसिपी हेल्दी होने के साथ साथ बहुत टेस्टी भी है। ये एक फ्यूज़न पैटीज रेसिपी है, जिसे हरी सब्जियों को किनोआ में मिलाकर फटाफट बना सकते हैं। इसे हरी चटनी के साथ सर्व कर सकते हैं। लेटेस्ट न्यूज़ के लिए सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें।